जै जिनीद मैं कोटा से सुनीशा जैन आज शाका हर विशय पर अपने कविदा प्रस्तुत कर रही हूं जिसका शीर्षक है पशू और इंसान निरूबल से लड़ाई बलवान की ये कहानी है पशू की और इंसान की आदम युग में जनता सारी अज्यान की थी मानी मानव भी पशू के समान था दीरे दीरे से बिता धारी तो वह बना शाका हारी पशू उसकी करुणा का पात्र था अब जीब क्यों लल चाई ये कैसी को बुद्धी आई मास खा खा पशू क्यों बन गया ये कोई तुझको खाए तो कैसी विपदा आए खैर होगी ना तेरी जान की ये कहानी है पशू की अर इंसान की तुने देखा नहीं भाला और किसको काट डाला इससे तो तेरी पहचान थी ये तेरी थी माता जिसका श्राद तु कराता पशू योनी में यही बेजुबान थी दूद पीता आया जिसका मास खाता है उसी का नहीं करता कगरम समान की ये कहानी है पशू की और इंसान की पशू सतत उपकारी इंसां बनता अत्याचारी जान लेता है पशू परिंदान की अब त्यागो आगत सारी और बनो करुना धारी तभी साबत होगी बुद्धी इंसान की ये कहानी है निर बुद्धी और बुद्धी मान की निर बल्ज से लड़ाई बलवान की ये कहानी है पशू की और इंसान की जे जिलिए